जय जय राधे। देखिए, आज सुबह सुबह मैंने अपने प्रभु का और अपनी लाडो रानी का कितना प्यारा श्रृंगार पूर्ण कर दिया है। आज मॉर्निंग में इनका श्रृंगार भोग पूरा करके मैं थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट्स अपने ठाकुर जी के पास रख के जा रही हूँ, क्योंकि मैं आज जा रही हूँ एक बहुत ही सुंदर मंदिर के दर्शन करने। जी हाँ, लखनऊ में ऐसा मंदिर जो बिल्कुल कर्नाटक के ही मंदिरों जैसे आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। I am sure आपके भी यहाँ नहीं आए होंगे, लेकिन मेरे वीडियो में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि मैं आपको इस मंदिर की सुंदरता दिखाऊँगी। ये मंदिर प्रभु वेंकटेश्वर जी का है। तो चलिए,
जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। मेरा नाम है प्रतिभा और मेरे व्लॉग में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आई हूँ भगवान वेंकटेश्वर जी के दर्शन करने। अगर आप लखनऊ में रहते हैं, आप, मैं दावे के साथ कह सकती हूँ आप इस मंदिर में नहीं आए होंगे। इस मंदिर का जो आर्किटेक्चर है वो बिल्कुल कर्नाटक के ही मंदिर पर बेस्ड है। बहुत ही सुंदर मंदिर है और सबसे अच्छी बात यही है कि यहाँ भीड़ बहुत कम है। तो भगवान के दर्शन अगर वीडियो बनाने देंगे तो मैं बना दूंगी, क्योंकि किसी शास्त्र में कहीं ये नहीं लिखा है कि भगवान की फ़ोटो नहीं खींची जानी चाहिए, क्योंकि कैमरा वगैरह बाद में आया है। लेकिन अगर नहीं अलाउ करेंगे तो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊँगी, आपको खुद ही दर्शन करने आना पड़ेगा। तो चलिए फिर मैं आपको मंदिर का पूरा परिसर दिखाती हूँ।
मंदिर का पूरा परिसर जो है वो अभी एक सुनसान इलाके में है। बहुत ज़्यादा मकान वगैरह यहाँ नहीं बने हैं, लेकिन बाहर से ये मंदिर देखिए कितना खूबसूरत है। और देखिए ये प्यारा सा मुझे गाय का बछड़ा भी यहाँ मिल गया, जो खुद मेरे पास चल के आया था, लेकिन मेरे पास बिस्किट रखे थे, मैंने वही खिला दिए। तो अब चलिए मंदिर के अंदर चलते हैं। तो अभी इस मंदिर में बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं रहती है और शायद अभी लोगों को बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, पर मैंने सोचा कि चलो आज यहाँ पे दर्शन करने चलते हैं। मेरे घर से ये मंदिर कम से कम 26 मिनट की दूरी पर था। हम बाइक से आए हैं। बाकी लखनऊ में ये कितनी दूर होगा आपके लिए ये मैं अभी बताऊंगी जब मैं यहाँ का एड्रेस दूंगी। ये मंदिर देखिए अंदर से कितना प्यारा बना है। यहाँ पे एंट्री करते ही यहाँ पे हमारे नवग्रह देवता बने हैं और मंदिर में देखिए ये जो शिखर बना है बिल्कुल कर्नाटक के ही मंदिर के आर्किटेक्चर पर बेस्ड है। बहुत ही सुंदर शिखर बनाया गया है और हमारे प्रभु वेंकटेश्वर जी और उनकी पत्नियां अंदर विराजित हैं। अगर अंदर कैमरा अलाउ करेंगे, मतलब हमें वीडियो बनाने देंगे तो हम आपको दर्शन करा देंगे, लेकिन अगर नहीं अलाउ करेंगे तो अफसोस। फिलहाल गर्भगृह में प्रभु के अंधेरा किया हुआ है क्योंकि दिन के समय में शायद अंदर लाइटिंग नहीं है, तो आप देख सकते हो कि हमारे प्रभु की थोड़ी-थोड़ी छवि दिखाई दे रही है और बहुत ही प्यारा विग्रह अंदर विराजित है। तो हम अंदर चलते हैं। यहाँ पर ये देखिए ये मंदिर अभी कितना यहाँ पे सन्नाटा है।
और ये हमारे यहाँ पुरोहित जी बैठे हैं जो हमें प्रसाद वगैरह वितरित करते हैं और अफसोस कि ये हमें फ़ोटो खींचने से मना कर रहे हैं। फ़िलहाल ये बाहर का परिसर मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ बहुत ही प्यारी गार्डनिंग हुई है और मेरी बच्ची को तेज़ धूप की वजह से दिक्कत हो रही है और आगे जाएँगे तो गौशाला भी है और बहुत बड़ा एरिया बना हुआ है जहाँ पर थोड़ी बहुत खेती इन लोगों ने की है। फ़िलहाल हम आगे नहीं जाएँगे क्योंकि हो सकता है यहाँ पे आश्रम के पुरोहित वगैरह यहाँ रहते हों तो उनकी लाइफ में हम डिस्टर्बेंस नहीं करेंगे और अगर ज़्यादा भीड़ भाड़ की तो उन्हें भी दिक्कत होगी। इसके अलावा अगर आप देख सकते हो कि मंदिर जो है चारों तरफ़ से किस तरीके का बना हुआ है। अभी मैं आपको बताती हूँ कि ये मंदिर कहाँ पर स्थित है। ये मंदिर जो है हमारे सिकंदरपुर बंथरा में स्थित है। अगर आप बंथरा सिकंदरपुर आते हो तो आपको गूगल मैप में इजीली ये मंदिर कहीं भी मिल जाएगा। फ़िलहाल जब मैंने गूगल मैप में इसको डाला तो मुझे उसमें ये बताया कि ये मंदिर क्लोज़ हो चुका है। फिर मैंने अपने भगवान से रिक्वेस्ट की कि प्रभु इतनी दूर आऊँगी, वेंकटेश्वर जी से प्रार्थना की कि प्लीज़ मुझे अपने दर्शन करा दीजिएगा। लड्डू गोपाल से भी मैं हाथ जोड़कर आई कि मैं इतने अच्छे काम के लिए जा रही हूँ तो मुझे दर्शन करा दीजिएगा। इत्तेफाक से ये मंदिर क्लोज्ड नहीं था, यहाँ पे वेंकटेश्वर जी का गर्भगृह खुला हुआ था और मैंने बहुत अच्छे से उनके दर्शन किए। बहुत ही भव्य मूर्ति थी, जैसे कि कर्नाटक की होती हैं वैसे ही यहाँ पर भी हैं, हमारे प्रभु वैसे ही विराजित हैं। तो कैसे ना मानूं कि मेरे प्रभु की साक्षात कृपा है मेरे ऊपर। तो देखिए मंदिर कितना खूबसूरत बना हुआ है। आप भी चाहो तो यहाँ पर आ सकते हो अगर कभी नहीं आए हैं। बहुत ही पीसफुल एनवायरनमेंट है, बहुत ही शांति है यहाँ पर। मैं यहाँ थोड़ी देर बैठना चाहती थी मगर मेरी बच्ची जो है वो बैठने नहीं दे रही है, तो थोड़ी देर हमने यहाँ पे प्रभु के दर्शन किए, spirituality फील की और अब हम घर वापसी कर रहे हैं। दर्शन बहुत ही अच्छे से हुए, मेरे प्रभु ने मुझे दर्शन किए। तो आप सिकंदरपुर बंथरा में आके यहाँ पे दर्शन कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सुंदर विग्रह यहाँ पे विराजित है और साथ में वेंकटेश्वर जी की पत्नी भी विराजित हैं। जो भी मतलब आप साउथ इंडिया के बारे में जानते होंगे, यहाँ वो सभी कुछ आपको फील होगा। इतना सुंदर मंदिर मैंने इंटरनेट पे ही कभी देखा था, तो आज मैं भी इंटरनेट पे शेयर कर रही हूँ। देखिए आसपास कितना सुनसान पड़ा है। तो चलिए फिर आप अपना ध्यान रखिए। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और यहाँ एक बार विजिट ज़रूर कीजिएगा।